ये ग्राफ कैसे ऊपर रखा जाता है अब आप सुन लीजिए, क्योंकि उसमें आप सब भी भागीदार हैं, आपके जो मालिक हैं वो भी भागीदार हैं। कैसे उन पर दबाव होता है, उन पर किस तरह की व्यवस्था होती है, आपस में किस तरह की लेन देन होती है कि वो ग्राफ ऊपर रखा जाए। कौन है हिरेन जोशी, मैं फिर पूछता हूं, क्यों आप लोगों को एसएमएस भेजते हैं वो, क्यों व्हाट्सएप मैसेज आते हैं आपके एडिटर्स के पास हिरेन जोशी के? ये ग्राफ ऊपर ऐसे रखा जाता है। तो अगर कोई इस ग्राफ को सही मांगों को लेकर सड़क पर उतर रहा है नीचे लाने के लिए, तो क्या गलत है? ये ग्राफ ऊपर ही रहेगा।
नमस्कार, मैं प्रांशी राठौर और आप देख रहे हैं NEXT9NEWS। किसानों ने एक बार फिर से केंद्र की मोदी सरकार को चुनौती दे दी है। किसान आंदोलन का दूसरा चरण अब शुरू हो चुका है। जानकारी दे दें कि बीते दो दिन से शंभू बॉर्डर पर हालात काफी ज्यादा गंभीर नजर आ रहे हैं। देखा गया है कि पंजाब और हरियाणा के किसान दिल्ली की तरफ रुख कर रहे हैं अपनी मांगों को मनवाने के लिए कि कैसे भी करके केंद्र की मोदी सरकार उनकी मांगों को पूरा कर दे। और ऐसे में देखा जा रहा है कि शंभू बॉर्डर पर किस तरह से पुलिस के द्वारा ड्रोन के जरिए उन पर आंसू गैस के गोले बरसाए गए हैं और इस दौरान देखा गया है कि कई किसान घायल हुए हैं, तो वहीं इस पथराव में कई पुलिसकर्मी भी। ऐसे में किसानों के समर्थन में कांग्रेस पार्टी लगातार उतरी हुई है। rahul gandhi ने कई घायल किसानों से फोन पर बातचीत की है। दावे ये किए जा रहे हैं कि भारत जोड़ो न्याय यात्रा के बीच वह किसानों से मुलाकात भी कर सकते हैं, उनके समर्थन में वह लगातार हैं। लेकिन दूसरी ही तरफ rahul gandhi बड़ा ऐलान भी कर चुके हैं और इसी बीच देखा जाए तो अब कांग्रेस के प्रवक्ता पवन खेड़ा ने डंके की चोट पर अपनी बात रखी है। किसानों को लेकर पवन खेड़ा क्या कुछ कहते हैं, देखिए जरा।
अब क्या वो फार्मर अपना मंशा राजनीतिक क्लीनिंग्स नहीं बता सकता? क्या वो नहीं बोल सकता कि मैं राजनीति, मैं इस देश में अलग तरह की राजनीति चाहता हूं? किसान बोल दे कि मुझे मोदी को हराना है तो वो देशद्रोही हो गया। कमाल है साहब। 2014 में तो आप में से कई लोग बोलते थे कि हमें कांग्रेस को हराना है, तो हमने तो आपको देशद्रोही नहीं कहा था। उसमें क्या हो गया? किसान का हक नहीं है क्या? वो वोटर नहीं है क्या? मोदी जी को वोट दे तो वो हिंदुस्तानी है, देश प्रेमी है, देशभक्त है। मोदी जी के खिलाफ बोले तो वो देशद्रोही है। ये किस तरह की व्यवस्था ला रहे हैं साहब? तो करना चाहते हैं लोग, क्योंकि ये ग्राफ बहुत ही आर्टिफिशियल ढंग से ऊंचा किया गया है, बॉट्स के माध्यम से। social media में किस तरह से इस ग्राफ को ऊंचा रखा जाता है हम भी समझते हैं, आप भी समझते हैं। आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का दुरुपयोग हम भी देख रहे हैं, कौन क्या क्या कितना कितना कर रहा है। वक्त आने दीजिए, कई लोग तिहाड़ में होंगे। सुन लीजिए, सुन लीजिए, ये ग्राफ कैसे ऊपर रखा जाता है अब आप सुन लीजिए, क्योंकि उसमें आप सब भी भागीदार हैं, आपके जो मालिक हैं वो भी भागीदार हैं। कैसे उन पर दबाव होता है, उन पर किस तरह की व्यवस्था होती है, आपस में किस तरह की लेन देन होती है कि वो ग्राफ ऊपर रखा जाए। कौन है हिरेन जोशी, मैं फिर पूछता हूं, क्यों आप लोगों को एसएमएस भेजते हैं वो? क्यों व्हाट्सएप मैसेज आते हैं आपके एडिटर्स के पास हिरेन जोशी के? ये ग्राफ ऊपर ऐसे रखा जाता है। तो अगर कोई इस ग्राफ को सही मांगों को लेकर सड़क पर उतर रहा है नीचे लाने के लिए तो क्या गलत है? ये ग्राफ ऊपर ही रहेगा और आर्टिफिशियल ही रहेगा। क्यों? हेडलाइन मैनेज की जा रही है जिस देश में, वहाँ आप कहते हैं कि ग्राफ ऊपर क्यों क्यों नहीं रहना चाहिए? असल में क्या है, बाहर आकर देखें ना मोदी जी, बुलाएँ किसानों को अपने घर पे या जाएँ किसानों से मिलने, जाएँ बेरोजगार नौजवानों से मिलने। एक घंटे में दो बेरोजगार नौजवान आत्महत्या कर रहे हैं इस देश में। ये ग्राफ ऊपर दिख रहा है आपको।
आपने देखा कि किस तरह से पवन खेड़ा भी साफ तौर पर अपनी बात रखते हुए नजर आए। इससे पहले भी वह अपनी बात रख चुके हैं, लेकिन इसके अलावा उन्होंने चुनावी बॉन्ड पर जो सुप्रीम कोर्ट का फैसला आया है उसको लेकर भी वह अपनी बात साफ कर चुके हैं। फिलहाल इस खास रिपोर्ट में इतना ही। तब तक के लिए आप देखते रहिए NEXT9NEWS।